Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज की इस वीडियो हम क्रिस्टल thalposh बनाएंगे। ये दो कलर से बनाया गया है और बहुत ही सुंदर और बहुत ही इजी डिज़ाइन है। यहाँ पे गाइस मैंने ये ब्लू कलर की ऊन ली है, बहुत ही सॉफ्ट है और ट्वेल्व कलर का मैंने यह क्रोशे लिया है। सबसे पहले हम देखिए दो फिंगर पे ऐसे घुमा के नोट लगाएंगे और ऐसे करके हम फंदे को ले लेंगे। यहाँ पे हम डबल क्रोशिया बनाएंगे, धागे को थोड़ा सा खींच लेंगे, अदरवाइज ये खुल जाएगा। फिर यहाँ पे हम देखिए दो की चेन बनाएंगे, फिर यहाँ पे धागे को आगे करेंगे और एक फंदा बना लेंगे। इस तरह यहाँ पे हमारे दो फंदे हो चुके हैं। अब हम दो की चेन बनाएंगे, एक दो, फिर से दो डबल क्रोशिया बनाएंगे। वहीं से बनाएंगे जो हमने पहले होल बनाया है। यहाँ पे हमने दो डबल क्रोशिया और बना लिए हैं। टोटल हमने यहाँ पे आठ फंदे बनाने हैं। दो दो की चेन बीच में बनाते जाएंगे। यहाँ पे हमारे चार फंदे हो चुके हैं, ये पांचवा है और अब हमारा ये सिक्स है। एक दो की चेन फिर से बनाएंगे, फिर से हम दो फंदे और बना लेंगे। ये thalposh का डिज़ाइन बहुत ही इजी है गाइस, इसे कोई भी बना सकता है। इसे आप टेबल पे, किसी प्लेट पे, थाली पे, कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं। अब दो की चेन बना के हम यहाँ पे इसे लॉक कर देंगे। अब हम दूसरा कलर लेंगे। देखिए हमारे यहाँ पे आठ फंदे हो चुके हैं और बीच का धागा खींच के हमने होल पूरी तरह बंद कर दिया है। अब दूसरा कलर लेंगे और उसकी हम यहाँ पे नोट लगाएंगे। नोट लगाने के बाद यहाँ पे हम एक सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। सिंगल क्रोशिया के बाद हम यहाँ पे दो की चेन बनाएंगे, एक दो, और दूसरा हम फंदा यहाँ पे बनाएंगे। दो की चेन फिर से बनाएंगे और यहाँ पे हम दो डबल क्रोशिया बना लेते हैं। फिर से एक और फंदा बनाएंगे, दो की चेन बनाएंगे। अब फ्रेंड्स हमें चार फंदे एक ही जगह पे बनाने हैं, दो दो की बनाकर दो की चेन बनाएंगे। फिर से हम दो की चेन बनाएंगे और चार फंदे हम यहाँ पे बना लेंगे। दो फंदे बनाएंगे, फिर से दो की चेन बनाएंगे और फिर से दो फंदे बनाएंगे।
यहाँ पे फिर से हमने दो की चेन बनाई है और दो डबल क्रोशिया फिर से बनाएंगे, दो की चेन बनाएंगे। आगे फिर से हम सेम ऐसे ही चार फंदे बनाएंगे, दो डबल क्रोशिया, दो की चेन और दो डबल क्रोशिया। फिर से हम दो की चेन बनाएंगे। यहाँ पे आगे हमने सिर्फ दो फंदे बनाए थे, अब दो फंदे हम और बना के इसे कंप्लीट करेंगे। फिर से दो की चेन बना के यहाँ पे हम बीच में लॉक करेंगे। देखिए अब हमारे यहाँ पे चार चार फंदे हो गए हैं, दो दो डबल क्रोशिया। अब पहले दो दो थे, अब हम उनको चार चार यानी कि आठ डबल क्रोशिया बनाएंगे। दो की चेन और यहाँ पे एक फंदा, फिर से दो फंदे और बना लेंगे। इस तरह जो हमारे पहले दो फंदे थे उनके ऊपर हम चार फंदे बनाएंगे। हर एक राउंड में हमें दो दो फंदों को बढ़ा लेना है। फंदे हम बीच में बनाएंगे, साइड में से हमें नहीं बढ़ाना है। यहाँ देखिए फिर से दो फंदे बनाए, दो की चेन बनाई और दो फंदे और बना दिए। और जो पहले हमारे दो फंदे थे उनके ऊपर से दो और बना लेंगे। इस तरह हमारे दो के फंदे चार हो जाएंगे। ये देखिए दो थे, अब चार हो चुके हैं। इसी तरह हम पूरे राउंड को यहाँ पे कंप्लीट करेंगे। ये देखिए गाइस, इस कलर से हमने यहाँ पे दो, चार, फिर छः, फिर आठ, इस तरह राउंड कंप्लीट किए हैं। बीच में हमने दो दो फंदों को बढ़ाया है। अब हम फिर से पहले वाला कलर लेंगे और यही पैटर्न को यूज़ करते हुए आगे और डिज़ाइन बनाएंगे। सबसे पहले देखिए ऐसे हम एक सिंगल क्रोशिया बना लेंगे, धागे को थोड़ा खींच लेते हैं और यहाँ पे हम फिर से दो की चेन बनाएंगे और यहाँ पे हमने दो डबल क्रोशिया, दो की चेन और दो डबल क्रोशिया, इस तरह चार हमने पहले की तरह फंदे बनाएंगे जैसे हमने नीचे बनाया है। एक, दो और दो फंदे और बना लेंगे। ये देखिए इस तरह हमारे यहाँ पे चार फंदे हो चुके हैं, जैसे हमने यहाँ देखिए नीचे से बनाया है, सेम ऐसे ही हम बनाते जाएंगे। फिर से यहाँ पे हम देखिए फ्रेंड्स पहले सात की चेन बना लेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और देखिए छः की चेन हमारी थोड़ी छोटी रह जाएगी तो हमें सात, आठ, दो की चेन और बना लेते हैं। यहाँ पे हमें दो, फिर से दो दो डबल क्रोशिया और दो की चेन बना लेंगे। सेम ऐसे ही करेंगे जैसे हमने पहले बनाया था।
ये देखिएगा जैसे कि हमने पहले भी देखा है कि है यहाँ पे हम दो दो डबल क्रोशिया और बीच में दो दो की चेन बना लेंगे। ये देखिए इस तरह। और उस पूरे राउंड को हमने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया है। फिर से हम दो की चेन बना लेंगे। पहले दो फंदे थे, अब उनके हम चार फंदे करेंगे। पहले हम यहाँ पे दो फंदे ही बनाएंगे, बीच में हम यहाँ पे ए दो डबल क्रोशिया बढ़ा देंगे। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हम बनाएंगे इस तरह। यहाँ फिर से हमारे चार फंदे हो चुके हैं और फिर दो की चेन हमने बनाई, दो फंदे बीच में बनाए और जो पहले दो फंदे बनाए थे उनके ऊपर ही हमने दो फंदे और बनाएंगे। इसी तरह फ्रेंड्स हमने हर एक राउंड में दो दो फंदों को बढ़ाना है, बीच में से बढ़ाएंगे और यहाँ पे चेन को हम करते कम करते जाएंगे। पहले हम यहाँ पे सात की चेन बनाई थी और अब हम पाँच की चेन बनाएंगे। अगर हम आठ की चेन बनाएंगे तो दो कम करेंगे, छः बनाएंगे। इस तरह हर एक राउंड में हम चेन को कम करते जाएंगे और फंदों को बढ़ाते जाएंगे। ये thalposh या फिर टेबल रनर आप जितना बड़ा बनाना चाहते हो गाइस, यही पैटर्न यूज़ करके उतना ही बड़ा बना सकते हैं। और ये मैंने आज की इस वीडियो में बहुत ही इजी डिज़ाइन लिया है। जो beginners होते हैं फ्रेंड्स, उनको बनाने में थोड़ा सा दिक्कत होती है, वो इन ये डिज़ाइन उन लोगों के लिए है, बहुत ही आसानी से इसे बना सकते हैं। ये देखिए इस तरह चेन को हम कम करते जाएंगे और फंदों को हम बढ़ाते जाएंगे। यहाँ पे देखिए गाइस, मैंने ब्लू कलर से इतना डिज़ाइन को रेडी कर लिया है, जैसे कि आप सब यहाँ पे देख ही रहे हैं। चेन को हर एक राउंड में कम करते जाएंगे और फंदों को हर एक राउंड में हम बढ़ते जाएं बढ़ाते जाएंगे। बहुत ही इजी और बहुत ही सुंदर हमारा thalposh बनकर रेडी हो चुका है। अब हम फिर से दूसरे कलर यूज़ करेंगे।
दूसरे।
कलर से हम यहाँ पे नोट लगाएंगे और वहाँ पे हम पहले दो डबल क्रोशिया और फिर से दो डबल क्रोशिया और बीच में दो चेन बना लेंगे। इसी तरह ये पैटर्न यूज़ करते जाएंगे। अगर फ्रेंड्स आप सबको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये मेरा डिज़ाइन कैसा लगा। ये देखिए यहाँ पे पहले हम दो की चेन बनाई है, फिर से दो डबल क्रोशिया और दो की चेन और फिर से हम यहाँ पे दो डबल क्रोशिया बनाएंगे।
ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ऐसे हम thalposh रेडी कर लिया है। Thank you guys for watching my complete video.